नमस्कार, आप देख रहे हैं next9life और मैं हूं आपके साथ अंकिता मिश्रा। एक वक्त ऐसा था जब गैर भाजपाई और गैर कांग्रेसी विपक्ष बनाने में, विपक्ष को एकजुट करने की मुहिम चलाई जा रही थी। ये विपक्षी दल ना तो भाजपा को चाहते थे और ना ही congress को, लेकिन जब से Rahul Gandhi की सदस्यता खत्म हुई है तब से यही विपक्ष के लोग राहुल का समर्थन करते हुए नजर आ रहे हैं। बात अगर यहाँ बंगाल की सीएम ममता बनर्जी करे, की करे, सपा पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव की करे या फिर यहाँ खुद अरविंद केजरीवाल, ये पार्टियों के नेता वही हैं जो एक रोज़ congress को पसंद नहीं किया करते थे, congress के प्रति अपनी जो प्रतिक्रियाएं हैं वो विवादित ही देते थे, लेकिन अब ये लोग भी congress के समर्थन में आ रहे हैं। आखिर ऐसा क्यों हो रहा है? क्यों congress के समर्थन में आने पर इन्हें लाभ नजर आ रहा है? आपको बता दें कि विपक्षी पार्टियों के कई बड़े चेहरे जेल के सलाखों के पीछे हैं। बार-बार केंद्रीय जांच एजेंसियां जो हैं वो विपक्ष के नेताओं पर निशाना साध रही है और कहीं ना कहीं विपक्ष के जो बयान हैं वो इन सभी जांच एजेंसियों को मदद कर रहे हैं कि वो उन पर एक्शन ले। ऐसे में सभी विपक्षी पार्टियों ने सुप्रीम कोर्ट का रुख किया। सुप्रीम कोर्ट ने आ, समय दिया है तीन अप्रैल का, जब इस मामले में सुनवाई होगी कि केंद्रीय जांच एजेंसियां क्या सच में प्रधानमंत्री मोदी के इशारों पर चल रही हैं और क्या सच में विपक्षी पार्टियों को जानबूझ करके निशाना बनाया जा रहा है। चौदह दलों ने इसके लिए याचिका को दायर किया है और वहीं अब यही विपक्ष की पार्टियां जो हैं वो Rahul Gandhi के मामले में उनका समर्थन कर रही हैं और कहीं ना कहीं से उन्हें आड़े हाथों लेकर के भाजपा पर निशाना साधने की कोशिश कर रही हैं, क्योंकि दो हज़ार चौबीस का इलेक्शन पास में है। यही वजह है कि जनता में अपना संपर्क मजबूत करने में, जनता में अपनी सहानुभूति जो है वो बढ़ाने के लिए ऐसे काम किए जा रहे हैं। बात करें ममता बनर्जी की तो टीएमसी पार्टी के कई नेता जेल के सलाखों के पीछे हैं। अरविंद केजरीवाल के दो बड़े चेहरे उनके पार्टी के, वो भी जेल के सलाखों के पीछे हैं। ऐसे में क्या आगे आने वाले दिनों में Rahul Gandhi का समर्थन करना इनके लिए फायदेमंद साबित होगा? यही वो विपक्षी पार्टियां थी जो राहुल का विरोध करती थी। ऐसे में राहुल इनकी इस रणनीति में कितने कामयाब साबित होते हैं, इनकी मदद करने में काफ़ी बड़ा सवाल है। और ये भी बड़ा सवाल है कि आखिर ये विपक्षी पार्टियां ऐसे समय में अब अपनी राजनीतिक रोटियां सेकने के लिए congress पार्टी का इस्तेमाल कर रही हैं, और वो भी तब जब congress पार्टी इतने बड़े मुसीबत में घिरी हुई है और वही विपक्षी पार्टियां जो कुछ दिनों पहले congress के ऊपर आक्रामक हुआ करती थी, एक मंच पर भाजपा के खिलाफ आने के साथ साथ congress के खिलाफ भी होती थी। अब यही विपक्षी पार्टियां जो है congress का समर्थन कर रही हैं। कहीं ना कहीं 2024 में इस एक्शन को, ये जो लोकसभा सदस्यता को रद्द करने का जो एक्शन है, इसको कहीं ना कहीं ये पार्टियां जो हैं वो अपनी एक प्लस पॉइंट के रूप में देखने की कोशिश कर रही हैं। और यही वजह है कि अब इनकी जो रणनीति है Rahul Gandhi के इर्द गिर्द घूम रही है। देखना ये होगा कि आगे आने वाले समय में क्या विपक्ष की पार्टियां Rahul Gandhi से मुलाकात करती हैं, क्या congress पार्टी से मुलाकात करके गठबंधन की बात करती हैं, क्या एक मंच पर आने की बात करेंगी। अगर ऐसा करेंगी तो मोदी वर्सेस ऑल एक बार फिर से चर्चाओं में आएगा। और ये देखना होगा कि अगर congress पार्टी इन लोगों का हाथ मिलाती है तो फिर 2024 के चुनाव में क्या मदद मिलेगी, क्या वोट प्रतिशत इनके बढ़ेंगे, क्या भाजपा के वोट प्रतिशत को काटने में ये विपक्षी पार्टियां congress पार्टी के साथ आगे बढ़ेंगी या फिर congress अभी भी अकेला चलना पसंद करती है। फिलहाल देखना काफ़ी दिलचस्प होगा कि भविष्य में ये विपक्ष की पार्टी congress पार्टी के साथ रणनीति बनाने में कितनी कितनी कामयाब साबित होगी या फिर इनकी जो रणनीति है बदली जाएगी। फिलहाल आज के लिए इतना ही, देखते रहिए next9life।